उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने PCS प्री 2024 और RO/ARO 2023 की परीक्षा दो दिन और दो शिफ्ट में कराने का फैसला किया है। छात्र आयोग के इस निर्णय के खिलाफ आंदोलन का ऐलान किया है। छात्रों ने आज प्रयागराज में लोकसेवा आयोग को घेरने का ऐलान किया है। प्रयागराज के अलावा कई अन्य जनपदों में छात्र बड़ी संख्या में इस घेराव में शामिल होंगे। बता दें कि इससे पहले सहायक समीक्षा अधिकारी और समीक्षा अधिकारी की परीक्षा 11 फरवरी 2024 को आयोजित हुई थी, जिसे बाद में पेपर लीक के आरोप के बाद निरस्त कर दिया गया था। PCS प्री 2024 और RO/ARO 2023 की प्रारंभिक परीक्षा एक साथ एक दिन और एक शिफ्ट में कराने की मांग पर अड़े प्रतियोगी छात्रों ने बड़े आंदोलन की जमीन तैयार कर ली है। मीडिया से वार्ता में छात्रों ने साफ किया है कि सोमवार को लोक सेवा आयोग के बाहर बेमियादी धरने पर बैठने जा रहे हैं। वो शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक तरीके से तब तक धरना देंगे जब तक आयोग हमारी मांगों को लेकर नोटिस नहीं जारी कर देता है, तब तक छात्र आयोग के सामने आंदोलन करते रहेंगे। सोशल मीडिया पर प्रतियोगी छात्रों से जुड़े कई वीडियो वायरल हो रहे हैं, जिसमें बड़ी संख्या में प्रतियोगी छात्र अपने जनपदों में प्रयागराज आंदोलन के लिए आ रहे हैं। प्रयागराज में रहकर प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने के लिए प्रतिमा सिंह का कहना है कि PCS प्री 2024 और RO/ARO 2023 परीक्षा एक शिफ्ट में और एक ही दिन कराई जानी चाहिए। उनका कहना है कि आंदोलन तब तक जारी रहेगा तब तक परीक्षा एक ही दिन और एक शिफ्ट में कराने का आश्वासन नहीं मिल जाता है। प्रतियोगी छात्र आयोग नॉर्मलाइजेशन का फैसला भी वापस लेने की मांग कर रहा है। उनका कहना है कि नॉर्मलाइजेशन से नुकसान होने की आशंका है, साथ ही इससे भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलेगा। प्रतियोगी छात्रों का कहना है कि विज्ञापन में नॉर्मलाइजेशन का जिक्र भी नहीं था, आयोग ऐसा करके विज्ञापन शर्तों का उल्लंघन कर रहा है। उनका कहना है कि अगर आयोग ने फैसले वापस नहीं लिया तो वो अदालत का दरवाजा खटखटाएंगे। प्रयागराज में हो रहे इस आंदोलन की सबसे खास बात यह है कि ये एक सामूहिक आंदोलन है। प्रयागराज में ऐसा काफी समय बाद हुआ है कि जब छात्रों का आंदोलन की बिना किसी नेतृत्व के साथ हो रहा हो। बता दें कि आयोग के परीक्षा कार्यक्रम के मुताबिक यूपी पीसीएस 2024 की प्री परीक्षा 7 और 8 सितंबर दिसंबर में दो शिफ्टों में प्रस्तावित है, जब जबकि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा भर्ती परीक्षा 22 और 23 दिसंबर को दो शिफ्टों में आयोजित की गई है। तो फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या ये परीक्षा एक शिफ्ट और एक दिन में होनी चाहिए या फिर जो आयोग ने शेड्यूल जारी किया उसके हिसाब से? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना और पेज को फॉलो करना, चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी भूल लगा। धन्यवाद।